हेलो गाइज माई नेमी शाकीब और आप देख रहे हो टेकूब दॉट कॉम और यह उप्पो रेनो टेनेक्स जूम वाला फोन जो कि बहुत ज़ा फेमस हो रहा था चाइना में और फाइनली इंडिया में भी लाउंच हो चुका है तो आज मैं आये वहा हूं उप्पो रेनो क सबसे पहले बात करते हैं इस फोन के प्राइसिंग की और इसके प्राइसिंग स्टार्ट होती हूँ आपको होते हैं फोटी थाउजन रुपीस से और इसको यूएसपी है इस फोन की वह है इसका 10x lossless zoom इसका बहुत कमाल का डिजाइन और फ़र्ट चीज़ है इसके शार्क फिन वाला यह सेलफी पॉप पॉप कामरा पॉप पॉप कह सकते हो शार्क फिन कह सकते हो जो कह सकते हो लेकिन है यह बड़ा ही गजब का और नया जैसा व आप देख रहोगे में को बड़ा ही कमाड लगाएं में इसके क्वालिटी को दाचवां थै इसकी है है स्कान से बसंद कमाल का लगा मुझे अमिलेट डिस्पले है 6.6 इंच का इसको जो आपको चीन है हो बहुत ज्यादा पतल है बहुत मिनिमल है और इसके पैसे इनको अच्छीव करने को मिला 93% का स्क्रीन तो बाड़ी रेश्यो जो कि बहुत ज्यादा होता है और मतलब अपने प्रैसिंग में और इन हैंड आपको पूरा-पूरा फुल एकैसे about करने इसके बैक की बास्तिक इसका चो फ्ilant है वो बहुत ज्यादा प्रिम्म है और गया फिल्स देता है लेकिन रिम्म फील्ड देफिन ने थैटा है और दो कलर्स में अव्लेबल है ब्र जटढ ब्लाक और obsession ब्लू और ऑसिन pick ap बल्यकर प्लाइब है आपको ब्लू यहां पे आपको जब कर्व होता है फोन तो गोरिला ग्लास कभी भी काम नहीं करता लेकिन आपको फ्लैट डिस्प्ले तो पकी बात है कि अच्छा मानता हूं बहुत अच्छा डिस्प्ले अब बात करते हैं इसके कैमरा की सबसे पहली बात इसमें आपको 10x जूम तो बहुत ह बात करते हैं इसके कैमरा स्पेसिफिकेशन की तो ट्रिपल रेर कैमरा यहां पर 48MP के आपको मेन कैमरा है इसमें आपको सोनी का 586 सेंसर मिलता है बहुत ज्यादा फेमस सेंसर गाइस 48MP सपोर्ट करता है और जो क्वालिटी आती हो बहुत ठगड़ी आती है जो दूसरा कैमर आपको 13MP का टेली फोटो लेंस कैमरा जिसे आपको जूम होता है और जो थर्ट कैमरा वाइड अंगल कैमरा है एट मेंगर पिक्सल का 120 डिग्री पर आपको वाइड अंगल शौक्ट ले लेता है तो वाइड अंगल इससे मैंने टेस्ट किया और उसा कैमरा जो है गाइस बि मैं तो लग रहा था भाई तुम्हारा ही पता नहीं और इस फोन में आपको नाइट मोड मिलेता है जो कि आपको वर्जन टू है ओपो का और वर्जन टू के इसाफसे इन्होंने मल्टी फ्रेम टिकनोलजी का यूज़ करके बहुत सारे फ्रेम को एक साथ जोड़के इसमें पकी बाते अच्छे आ जाएंगे चैमरे के मामले में यह फोन बहुत ही कम आलका है जिसकी बात करते हैं जो कि है इसका प्रोसेसर तो फ्लैक्शिय प्रोसेसर है स्नाप्रेगर 855 इसका मतलब कि गेमिंग में या पिक परफॉर्मेंस में कभी परशाइन नहीं आने व इसका मतलब है कि सबसे लेटेश वरजन है तो आपको रैम में यानि कि जो भी रैम का काम होता है मुवाइल में वह पकी बात है सबसे अच्छा होने वाला है यूफस 2.1 है इसका मतलब कि जो एप लोग स्पीड होगी वह बहुत जादा क्रेजी फास्ट होगी उसमें भी को इसका मतलब है कि आपको फास्ट चार्जिं टिकनोलोजी मिल या तो मुझे लगता है कि फास्ट चार्जिं में कोई परशाइन नहीं होगी तो अगर बात करते है इस फोन की तो 40 अवरोपी के हिसाब से इस सूपर वाल्ट में मानता हूं क्योंकि आपको इस फोन में हर एक उपर सिसके जो डिजाइनिंग है वह बहुत प्यारी लगी और इन हैंड फील मेरे को परफेक्टली फाइन लग रहा है और में बात तो यह है इसका जो यह यह जो चीज है ना यह मेरा परफेक्ट फाइन है एक सिल्फी लेता हूं मैं आप लोगों की साथ और यह सिल्फी आप यहां पर देख रहोगी इतना ही कुछ था इस वीडियो के लिए ओपो रेनों का फर्स्ट हंड इंप्रेशन हमने कर लिया है और मुझे लगता है कि सुपर वाल फोन है दुबारा बोल देया मैंने इस वीडियो को लाइक कर देना और सब्सक्राइब कर कि आपना लव भी जिदा सकते हो थैंक्स फॉर वाचिंग जैहिंद और बाइब